Hello friends, welcome to math fighters. तो आज की क्लास में हम नंबर सिस्टम चैप्टर से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। तो आइए क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन दिया है जीरो दशमलव चार सात पे बार किसके बराबर है। जीरो पॉइंट फोर सेवन पे बार ये किसके बराबर है? तो इसके चार ऑप्शन दिए हैं, सैंतालीस बट्टे नब्बे, छियालीस बट्टे निन्यानवे, छियालीस बट्टे नब्बे और सैंतालीस बट्टे निन्यानवे। तो ये हम कैसे सॉल्व करते हैं? तो जीरो पॉइंट फोर सेवन पे वर्निकुलर, तो जितनी संख्याओं पर बार है उसको लिख लेते हैं सैंतालीस, और जितनी संख्याओं पर बार है उनकी जगह नौ लिखते हैं। तो दो संख्याओं पर बार है तो नौ कितनी बार लिखेंगे? दो बार। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सैंतालीस बट्टे निन्यानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन दिया है एक दशमलव सत्ताईस पे बार संख्या को पी अपॉन क्यू के रूप में लिखो। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं? तो एक दशमलव सत्ताईस पे बार, तो इसको सॉल्व करते हैं वन प्लस सत्ताईस लिखते हैं, और दो संख्याओं पर बार है तो नीचे कितने का भाग होगा? निन्यानवे का। अब इसको सॉल्व करते हैं, नौ से काटते हैं तो नौ तिया सत्ताईस, नौ एक नौ, नौ एक नौ, तो ये आया one plus three upon eleven. Fraction बन गई, बट्टे वन लगाकर इसको सॉल्व करते हैं तो इलेवन एलसीएम आया, तो यहाँ eleven plus three, eleven plus three fourteen, fourteen upon eleven. तो इसका राइट आंसर आया fourteen upon eleven, option number C. तो इस प्रकार हम सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन दिया है सात पे घात एक सौ पाँच में इकाई अंक ज्ञात कीजिए। मतलब सेवन की पावर वन जीरो फाइव में इकाई अंक क्या होगा? तो इकाई अंक कैसे निकालते हैं? तो सेवन की पावर वन जीरो फाइव, पहले हम वन जीरो फाइव को फोर से डिवाइड करते हैं, तो फोर टू जा एट, टू बचे ट्वेंटी फाइव हो गए, तो फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो रिमाइंडर कितना बचा वन। तो अब सेवन की पावर वन लिखते हैं और सेवन की पावर वन की वैल्यू होती है सेवन, तो यही इसका इकाई अंक होगा, ऑप्शन नंबर बी। फिर से रिवाइज करते हैं, किसी भी संख्या में अगर आपको इकाई अंक निकालना है तो सबसे पहले पावर को फोर से डिवाइड करते हैं, रिमाइंडर निकालते हैं। जिस प्रकार हमने वन जीरो फाइव में फोर से डिवाइड किया तो रिमाइंडर आया वन।
अब जौन सी संख्या दी हो उस पर रिमाइंडर की पावर लगा देते हैं। तो सेवन की पावर वन, अब इसको सॉल्व करते हैं तो सेवन की पावर वन की वैल्यू होती है सेवन, तो इसका इकाई अंक होगा सेवन। तो इस प्रकार हम इकाई अंक ज्ञात कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर दिया है seven upon six comma seven upon nine comma four upon five comma five upon seven में छोटी भिन्न है। इसमें से हमें छोटी भिन्न बतानी है। तो सबसे पहले हम लिखते हैं seven upon six comma seven upon nine को, इनको आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं। तो जब नाइन का सेवन में मल्टीप्लाई करते हैं तो नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, और सिक्स का सेवन में करते हैं तो सिक्स सेवन जा फोर्टी टू। अब यहाँ पर कौन सी छोटी है, तो सेवन अपॉन नाइन छोटी है, तो ये बड़ी है तो बड़ी का कोई काम नहीं है क्योंकि हमें छोटी ज्ञात करनी है, तो हम लेते हैं छोटी सेवन अपॉन नाइन। अब, अब लेते हैं फोर अपॉन फाइव, इनका आपस में क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और नाइन फोर जा थर्टी सिक्स। अब इन दोनों में कौन सी छोटी आई, सेवन अपॉन नाइन। अब सेवन अपॉन नाइन लेते हैं और इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं फाइव पॉइंट सेवन से, तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव। तो इन दोनों में कौन सी छोटी आई, फाइव पॉइंट सेवन। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी फाइव पॉइंट सेवन। तो इस प्रकार हम छोटी भिन्न ज्ञात कर सकते हैं। अगर इसी सवाल में आपको बड़ी भिन्न पूछा हो तो फिर हम छोटी को नहीं लेते, बड़ी को लेते जाते हैं। जैसे इस इन दोनों में हमने देखा तो सिक्सटी थ्री बड़ी है, फोर्टी टू छोटा है, तो सेवन अपॉन सिक्स लेते हैं अगर हमें बड़ी पूछता तो। तो इसमें छोटी पूछा है तो हमने छोटा लिया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव दिया है पाँच चार तीन दो एक्स सात, यह एक संख्या है, ये नौ से विभाज्य है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो ये इसके चार ऑप्शन हैं और इसमें हमें एक्स का मान बताना है। तो सबसे पहले हम संख्या लिखते हैं चौवन बत्तीस एक्स सात। अब ये संख्या नौ से विभाज्य है, तो नौ से विभाज्यता का नियम होता है कि संख्या के सभी अंकों का योग नौ से विभाज्य होना चाहिए। तो इसको जोड़ते हैं, पाँच और चार नौ, नौ और तीन बारह, बारह और दो चौदह, चौदह और सात इक्कीस। अब x की वैल्यू क्या रखें कि जो हमें संख्या प्राप्त हो वो नौ से कट जाए। तो इक्कीस तो इन सबको मिलाकर हो गए इक्कीस प्लस एक्स। अब x की वैल्यू इन ऑप्शन में से क्या रखें कि वह संख्या हमें प्राप्त हो जाए जो नौ से पूर्णतः डिवाइड हो जाए। तो जब हम जीरो रखते हैं तो इक्कीस प्राप्त होगा, तो नौ से विभाज्य नहीं है। एक रखते हैं तो बाईस प्राप्त होगा, बाईस भी नौ से डिवाइड नहीं है। सिक्स रखते हैं तो इक्कीस प्लस सिक्स ये हो गया ट्वेंटी सेवन, और ये ट्वेंटी सेवन नाइन से डिवाइड है पूरी तरह, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
छः। एक्स की वैल्यू कितनी आई? छः। अगर हम एक्स की वैल्यू इसमें सिक्स रखते हैं तो जो हमें संख्या प्राप्त होगी वो नौ से पूर्णतः विभाज्य हो जाएगी। तो ये था ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फाइव। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया है, यदि सत्रह की घात दो सौ को अठारह से विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा? तो सॉल्व करते हैं। सत्रह पे घात दो सौ बट्टे अठारह, जब अठारह से सत्रह को डिवाइड करते हैं तो कितना आएगा? माइनस वन शेषफल आएगा। पावर कितनी है? दो सौ। जब माइनस वन पर पावर दो सौ, दो सौ क्या है? एक सम संख्या है, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी? एक। तो ऑप्शन नंबर सी। तो शेषफल क्या होगा? एक। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन दिया है, छः सौ तेईस की घात चौबीस में इकाई अंक क्या होगा? इसकी मैं आपको एक शानदार ट्रिक बताने वाला हूँ। तो ट्रिक क्या है? अगर किसी भी संख्या का इकाई अंक अगर विषम है और घात चार से पूर्णतः विभाजित हो तो उसका इकाई अंक हमेशा एक होता है। तो इसका ऑप्शन नंबर बी राइट होगा। फिर से रिवाइज करते हैं। संख्या दी है छः सौ तेईस पर घात चौबीस, तो इसका इकाई अंक कितना है? तीन, और तीन क्या है? एक विषम संख्या है, और घात कितनी है? चौबीस, जो चार से पूरी तरह विभाजित है। तो अगर ये कंडीशन दी हो तो इसका हमेशा आंसर होगा एक। इकाई अंक कितना होगा? एक। अगर संख्या आपको दी हो एक सौ चौबीस पर घात अट्ठाईस, इसमें हमें अगर इकाई अंक ज्ञात करना हो और इसमें इकाई अंक क्या दिया है? एक सम संख्या दी है और घात कितनी है? अट्ठाईस। अट्ठाईस चार से पूरी तरह विभाजित है, तो इसका हमेशा आंसर होगा छः। कितना होगा? छः आंसर होगा। अगर इकाई अंक सम हो और घात चार से विभाजित हो तो उसका इकाई अंक हमेशा छः होता है, और अगर विषम हो और घात चार से डिवाइड हो तो उसका इकाई अंक हमेशा एक होता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठवां दिया है, अड़तीस सतानवे गुणा छब्बीस इक्यानवे गुणा तीन सौ अट्ठासी में इकाई अंक क्या होगा? तो पहले संख्या लिखते हैं, अड़तीस सतानवे इंटू छब्बीस इक्यावन इंटू तीन सौ अट्ठासी। हमें इसमें यूनिट डिजिट फाइंड करना है, तो यूनिट डिजिट का ही आपस में मल्टीप्लाई करते हैं। तो सेवन का मल्टीप्लाई अगर वन में किया तो सेवन बन जा सेवन, और सेवन का अगर एट में करते हैं तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स आया। फिफ्टी सिक्स में इकाई अंक कितना है? सिक्स, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए छः। अगर इन संख्या को आपस में मल्टीप्लाई करते हैं तो हमें इकाई अंक छः प्राप्त होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन दिया है 150 फैक्टोरियल में शून्यों की संख्या होगी। हमें 150 फैक्टोरियल में शून्य ज्ञात करने हैं, तो पहले हम 150 फैक्टोरियल को सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व कैसे करते हैं, हम 150 से गुणा करते जाते हैं एक तक, तो एक सौ उनचास गुणा एक सौ अड़तालीस, इसी प्रकार चलते चलते गुणा एक तक जाएंगे। मतलब 150 से गुणा करते हुए कहाँ तक जाएंगे, एक तक। तो अगर इस इसमें हमें शून्य ज्ञात करने हैं तो इसमें तो शून्य ज्ञात हम कैसे करते हैं, तो इसकी ट्रिक क्या है, आपको ये भी नहीं करना है, आपको 150 लिखना है, 150 को 5 से डिवाइड करना है। तो ये कितनी बार डिवाइड होगा, तो पाँच दिया पंद्रह, तीस बार। अब हमें 30 को 5 से डिवाइड करना है, तो पाँच छक्का तीस। अब हमें सिक्स को पाँच से डिवाइड करना है, तो पाँच एकन पाँच। अब इनको आपस में जोड़ देना है सभी को, तो तीस और छः छत्तीस, छत्तीस और एक सैंतीस, तो शून्य कितने होंगे, सैंतीस, ऑप्शन नंबर बी। तो 150 फैक्टोरियल में शून्यों की संख्या कितनी होगी, सैंतीस। तो अगर आपको 150 फैक्टोरियल को सॉल्व करना है तो सॉल्व तो हम इस प्रकार कर सकते हैं। अब हमें इसमें शून्यों की संख्या ज्ञात करनी है, तो सबसे बड़ी संख्या लेते हैं 150। 150 को 5 से डिवाइड करते जाते हैं और जब तक डिवाइड करते हैं जब तक कि संख्या 5 से कम ना आ जाए। जैसे यहाँ एक आया है, सबसे पहले हमने 5 से 150 डिवाइड किए तो 30 बार डिवाइड हुए, फिर 5 से 30 डिवाइड किए तो 6 बार डिवाइड हुए, अब 6 को 5 से डिवाइड किया तो एक बार डिवाइड हुआ। अब इनको आपस में जोड़ देते हैं तो कितना आया, सैंतीस। तो 150 फैक्टोरियल में शून्यों की संख्या कितनी होगी, सैंतीस। तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज की क्लास में। क्लास कैसी लगी? अगर क्लास पसंद आएगी तो क्लास को लाइक करें, चैनल को SUBSCRIBE करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।